Hello everyone, मैं हूँ सच्चिन और आप सब का बहुत-बहुत स्वागत है मेरे इस YouTube चानल पर जहां हम लोग देख रहा है Website Development with PHP और आज के इस क्लास में हम लोग Array से लेटेड एक function देखने वाले है जिसका नाम है Array Intersect, ठीक है? Array Intersect का एक function नहीं हम लोग तीन function देखेंगे, ठीक है? तब से पहले मैं आपको Simple Array Intersect function क्या करता है वो बताता हूँ तो यह तो एक नया Array return करता है तो मैं यहाँ पर एक variable ले लेता हूँ new नाम से और उसके बाद यहाँ पर जैस्ट मैं लिख देता हूँ Array Underscore Intersect और यहाँ पर यह जो दो Array मैंने बना के रखा है एक है course 1 और दूसरा है course 2 इसको मैं पास कर देता हूँ ठीक है? और पास करने के बाद में अब इसको यहाँ पर मैं प्रिंट करवाँगा तो Array को प्रिंट करवाने के लिए प्रिंटार function और यह अच्छा तरीका से प्रिंट हो इसके लिए मैं यहाँ पर प्रिंट कर रहा हूँ ठीक है? और अब मैं डारेक्ट आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ कि यह किस प्रकार का Array रिजल्ट करता है फिर मैं हम लोगों को रिटेन करता है यहाँ पर यह क्या रिटेन किया? यहाँ पर यह Tally और C++ रिटेन किया? क्योंकि यहाँ पर Tally और C++ दोनों common है मतलब Array Course 1 Array और Course 2 Array में जो वैल्यू है न वो Tally और C++ क्या है? सेम है तो यह सेम वैल्यू ही हम लोगों को रिटेन करेगा Intersection का मतलब ही होता है दोनों में जो common होता है ठीक है न? अब रहा बात कि अगर मेरे को उस प्रकार से जो common की हो वो चाहिए सिर्फ वैल्यू common हो यह वो ना देखे तो उसके लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा दूसरा function मैं यूज कर सकता हूं जिससे का नाम है array underscore intersect key तो अब इसका use अगर मैं कर दूँ तो अब यह value को focus नहीं करेगा यह key को focus करेगा और मेरे को common key return करेगा तो देखे यहां पे 101 और 104 key का value लाया क्योंकि यहां पे 101 और 101 common है और 104 और 104 common है तो आप सबको पता चलिया होगा अगर value को common करवाना है तो array intersect लिखिए और अगर key को focus करवाना है तो array intersect key लिखिए और मान लिजिए कि दोनों को focus करवाना है तो ऐसा situation में array asos का use करना होगा हम लोगों को ठीक है मतलब array की asos तो इसका use करने के बाद अगर मैं यहां जाऊं और अगर मैं इसको refresh करूं तो मेरे को सिर्फ एक ही value मिल रहा है 104 c++ मतलब कि यह दोनों देखेगा कि key और value दोनों अगर match होता है तो ही यह मेरे को return करेगा देखें यहां 101 और 101 key तो match कर रहा था मगर इनका value अलग था ठीक है मगर यहां पे 104 और 104 जो है यह दोनों key और दोनों value match कर रहा था बोल के यह दोनों को लेके आया तो अगर मान लिजे कि आप key और value दोनों पे focus करवाना चाहते इंटरसेक्शन के दोरान तो आप array intersection asos का use करिएगा तो I hope आप सबको यह तीनो function समझ में आया होगा अगर समझ में आया तो मेरे इस वीडियो को like करिएगा और मेरे चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा